हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे channel Real Health Care में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि सेक्स करने का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा होता है, कब आप ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं सेक्स करने के लिए, कब आपका टाइम सबसे ज़्यादा इंक्रीज होता है। तो इस video में इस क्वेश्चन का जवाब जानेंगे, तो video को last तक जरूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी detail miss ना हो। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। पूरे दिन या 24 घंटे में कौन सा टाइम बेस्ट होता है संबंध बनाने के लिए? सेक्स दो लोगों की बॉन्डिंग को स्ट्रांग करता है, इमोशनल एंड फिजिकल अटैचमेंट देता है, आपको हेल्दी रखने के साथ-साथ आपके मूड को भी फ्रेश एंड हेल्दी रखता है। सभी कपल चाहते हैं जब भी सेक्स हो देर तक हो ताकि पूरा प्लेजर मिल सके। वैसे तो सेक्स करने की कोई भी टाइमिंग नहीं होती है, जब मूड होता है कपल कर सकते हैं, बट फिर भी कुछ टाइम ऐसा होता है जिसमें हाई परफॉर्मेंस मिल सकता है। तो आइए जानते हैं उस टाइम को। सबसे पहले सुबह के टाइम की बात कर लेते हैं। सुबह के टाइम सेक्स करना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, आपको परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा हाई मिलती है क्योंकि इस टाइम आपका लिबिडो और डिज़ायर बहुत ज़्यादा हाई होता है। नेचुरली टेस्टोस्टेरोन हार्मोन एकदम पिक पर रहता है, बूस्ट रहता है, इसलिए सुबह उठते साथ ही लिंग में हार्ड इरेक्शन आ जाता है और ये हार्मोन का लेवल 10 से 11 बजे तक एकदम पिक पर रहता है, जिसमें एक पुरुष को सबसे ज़्यादा सेक्स करने का मन करता है। सुबह का सेक्स बहुत ही ज़्यादा प्लेजेबल तो होता ही है क्योंकि आपकी बॉडी रिलैक्स रहती है, टेंशन नहीं रहता है, आप बिल्कुल एनर्जेटिक महसूस करते हैं, स्ट्रेस फ्री रहते हैं, ऑक्सीटॉक्सिन हार्मोन रिलीज होता है जिसको हैप्पी हार्मोन भी कहते हैं। आपका सेक्स लॉन्ग लास्ट चलता है, आप सुबह देर तक सेक्स कर पाते हैं, आपके टाइम में ज़बरदस्त इजाफा होता है। बट इस टाइम फ़ायदा तो है, बट उसके साथ ही कुछ कमियां भी है। मॉर्निंग में सेक्स करने के बाद आप पूरे दिन थके थके भी महसूस कर सकते हैं, बट ये आपके फूड पर डिपेंड करता है। अगर आप अच्छे से एनर्जेटिक फूड लेते हैं तो आपका पूरा दिन काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक रह सकता है। अब बात करते हैं दोपहर या आफ्टरनून की टाइम की। अगर आप सुबह एनर्जेटिक नाश्ता किए हो तो आप आफ्टरनून में भी सेक्स एंजॉय कर सकते हैं, बट कई स्टडी में पाया गया है कि दोपहर के 3 बजे के बाद का सेक्स करना बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होता है, ज़्यादा प्लेजर मिलता है। इस टाइम भी मेल और फीमेल एक दूसरे से जुड़े महसूस करते हैं। अब बात करते हैं इवनिंग या नाइट टाइम की।
ये टाइम अप्रॉक्स सारे कपल सेक्स करते हैं, सेक्स को एंजॉय करते हैं। इस टाइम भी सेक्स बहुत ही ज़्यादा इंजॉयबल होता है क्योंकि आप पूरी तरह से एक दूसरे पर फोकस करते हैं। आपका माइंड एकदम एक जगह पर रहता है। आपका ब्रेन फील गुड हार्मोन का कॉकटेल रिलीज करता है, जैसे सेरोटोनिन एंड ऑक्सीटॉक्सिन, जिससे आप सेक्स को ज़्यादा एंजॉय करने के साथ साथ देर तक भी कर पाते हैं। सेरोटोनिन हार्मोन जहां आपके टाइम को बढ़ाता है, आपको बेहतर कंट्रोल देता है ऑर्गाज्म पर, वहीं ऑक्सीटॉक्सिन हार्मोन आपकी लव एंड बॉन्डिंग को स्ट्रॉन्ग करता है, आपको हैप्पी फील देता है। इस टाइम आपका और आपके पार्टनर का डिज़ायर और एक्साइटमेंट लेवल एकदम हाई रहता है। नाइट में सेक्स करने से ऑर्गाज्म या इजैकुलेशन के बाद बहुत ही मीठी वाली नींद आती है, आप बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील करते हैं। तो अब कंक्लूजन की बात करते हैं। तो कंक्लूजन यही है कि जब आपका और आपके पार्टनर का मूड करे आप सेक्स कर सकते हैं, वो टाइम बेस्ट होता है। बट मॉर्निंग या नाइट में सेक्स करना ज़्यादा प्लेजरेबल होता है और नाइट में सेक्स सबसे ज़्यादा बेहतर एहसास के साथ साथ आपकी बॉन्डिंग को भी स्ट्रॉन्ग करता है और आपको मीठी वाली नींद देता है। तो इन सारे पॉइंट से आप खुद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कब सेक्स करना चाहिए। तो होपफुली आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो बनाने का। और हमारे चैनल को subscribe कीजिए ताकि हम और भी मेहनत करते रहें और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आते रहें। और bell icon के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और साथ ही All के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी नए टॉपिक के साथ। अगर आप चाहते हैं मैं आपके लिए किसी टॉपिक पर video बनाऊं तो वो टॉपिक आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। Thank you.